Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ घर को बनाते समय पांच ऐसी कॉमन मिस्टेक जो ज़्यादातर अपने घर में बहुत से लोग कर देते हैं। बेसिकली मैं आपको जो प्रैक्टिकली दिखाऊंगा भी, फोटो को दिखाऊंगा, वीडियो दिखाऊंगा, ताकि आप उसको अच्छे से रिलेट कर पाएँ और जब भी कभी आप अपना घर बनाएं तो इस तरह की गलती बिल्कुल भी ना करें। सो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना। यहाँ सबसे पहले हम गलती की बात करें तो वो रही है Plinth beam की। जैसे कि आप फोटो देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो Plinth beam दिया हुआ है बीच में कट कर दिया है। अभी कट करने के पीछे का क्या रीज़न है और इससे हमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है, तो रीज़न की बात करते हैं पहले। तो बेसिकली हुआ क्या है कि यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि हम एक अपने घर में Plinth beam देते हैं तो पहले एक प्रॉपर प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी होता है कि भाई किस डायरेक्शन में आपको Plinth beam घुमाना है सब तरफ। जहाँ जहाँ हमारी वॉल आ रही होगी वहाँ वहाँ हम अपना क्या कहते हैं बीम देते ही देते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि इन्होंने प्रॉपर प्लानिंग तो करी नहीं कि भाई हमें पहले कहाँ वॉल देनी है कहाँ नहीं देनी है, तो इसलिए ये बीम काटना पड़ा। रीज़न इसका ये हो सकता है। अब यहाँ पे अगर हुआ है तो हमें प्रॉब्लम क्या आएगी, देखिए जो एक बाउंडिंग होती है हम कहीं ना कहीं क्यों देते हैं Plinth beam, एक तो हमारे अच्छे से Column में बाउंडिंग आ जाए, एकजुट Column बन जाए, साथ ही किसी भी तरह का कोई सेटलमेंट होता है तो वो Plinth beam उसको रजिस्ट कर दे। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि अब ये बीम तो दे देंगे, ऐसा नहीं कि नहीं दिया जाएगा, लेकिन जो प्रॉपर बाउंडिंग होती है हमारी एक फ्रेश बीम बनाते समय, फ्रेश कंक्रीट बनाते समय, वो यहाँ पे उस चीज़ की कमी हमें दिखाई देगी देगी। तो इसलिए पहले ही प्रॉपर प्लानिंग कर ली है। दूसरी गलती की बात करें तो बेसिकली हुआ क्या है कि मैं आपको बताता हूँ, जब छत डालते हैं तो जो Slab casting करने वाली जो लेबर होती है वो एक अलग लेबर होती है। तो वहाँ पे जो उनके टूल्स होते हैं कुछ इस तरह के होते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि भाई छत में जब कंक्रीट बन के ट्रांजिस मिक्सिंग मशीन से ऊपर आती है तो वो परात से भर के डालते हैं, यानी कि तसला बोल तगाड़ी बोलते हैं कुछ लोग, कुछ लोग तसला बोलते हैं, उसमें भर के फिर वहाँ डालते हैं जहाँ उनको डालना होता है, जैसे बीम या छत में। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ट्रॉली की मदद से ही डालते हैं, जो ट्रॉली होती है तो ट्रॉली वाले जो लेके जाते हैं वो बेसिकली क्या करते हैं कि पहले रास्ता बनाने के लिए कुछ जगह तक कंक्रीट डाल देते हैं, फिर उसके ऊपर वो प्लाई प्लाई डाल देते हैं। एक तो ये हो गया। जबकि हमें अगर बात करें तो जो हमने रास्ता बनाने के लिए कंक्रीट डाला है वो वहाँ पे जब हम छत डालते हुए आएंगे बाद में उधर से, तो वो जब तक सूख चुका होता है। अब वो कंक्रीट जब सूख चुका होता है तो कहीं ना कहीं जब हमारा फ्रेश कंक्रीट जब डलेगा उस पर तो वो बाउंडिंग क्रिएट नहीं कर पाएगा, जो ज़्यादातर क्रैक आने के चांसेस बन जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे क्या करना पड़ता है कि हमें अगर आप ट्रॉली वाला मशीन इस्तेमाल कर रहे हैं जो ऊपर लगाई जाती है, उसके लिए करना क्या होता है कि एक आप देखेंगे कि सही तरीके में एक हल्की सी उसकी एक लेयर आती है, मतलब कह सकते हैं ट्रॉली के लिए नीचे एक पटरी सी बिछाई जाती है, वो एक सही तरीका होता है अगर आप ट्रॉली वाली कंक्रीट को इस्तेमाल कर रहे हैं। बट यहाँ पे बहुत से लोग नहीं करते हैं। और अगर आप नहीं भी कर रहे हैं उस चीज़ को, तो आपने जो रास्ता बनाने के लिए कंक्रीट डाली है उसको छत डालते समय अच्छे से इसमें सीमेंट की स्लरी या घोल डाल देना ताकि अच्छी बाउंडिंग बन पाए।
तो ये दूसरा पॉइंट था। तीसरा पॉइंट मेरा है वो है Column में डबल्स बार। देखिए जब हम छत डालते हैं, छत डालने के बाद हमारे अक्सर आपने देखा होगा कि जब आप फ्यूचर के लिए Column की सरिया छोड़ते हैं कि भाई हमें अभी नहीं बनाना है, एक साल बाद दो साल बाद घर बनाना है, तो जो Column की सरिया छोड़ी जाती हैं उसको छोड़ते समय बहुत लोग कमियां करते हैं। सिर्फ एक फिट निकाल दी, डेढ़ फिट निकाल दी, छः इंची तक निकाल दी, जैसे आप फोटो में देख पा रहे हैं बहुत ही कम निकाली है। तो उस कंडीशन में करना क्या होता है कि आपको कम से कम मैं कहूँगा कि तीन फीट सरिया छोड़नी ही चाहिए, ठीक है, ताकि आप अच्छे से उसको ओवरलैपिंग कर पाएँ जब कभी आप ऊपर के लिए Column देवें। देन uh, हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो वो है ब्रिक जॉइंटिंग। जब Brick work कर रहे होते हैं तो बेसिकली क्या होता है कि जब हमने uh, हमारी एक प्रॉपर जॉइंटिंग लेके चलना पड़ता है, ईंट से ईंट को अच्छे से अगर आप जोड़ेंगे नहीं तो कहीं ना कहीं या तो वो कभी भी भूकंप आता है तो उस दीवार में क्रैक आने के चांसेस हो, हो सकते हैं, या फिर कभी कभी दीवार भी गिर जाती है। तो जैसे कि आप फोटो में देख पा रहे हैं यहाँ पे एक सीधी वर्टिकल लेयर या जॉइंट कर दिया है, लेकिन यहाँ पे कोई भी अल्टरनेटिव या फिर उसमें इंटरकनेक्ट ईंट नहीं करी गई है। अगर आप इंटरकनेक्ट नहीं करेंगे तो फिर ब्रिक में या वॉल में आपस में कैसे पकड़ बन सकती है। अब यहाँ पे कभी आप प्लास्टर भी करेंगे तो यहाँ क्रैक आनी ही आनी है, बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं क्रैक आने के। अब हम बात करें नेक्स्ट गलती की तो वो है Column में जुगल्स की। जैसे कि आप यहाँ फोटो देख पा रहे हैं, यहाँ पे Column में क्या करा है कि सरिये को बैंड कर दिया है। अब सरिये को बैंड करने के पीछे क्या रीज़न रहा है कि देखिए एक तो हमारी जो सही पोजीशन होती है कि जहाँ हमें किस तरीके से Column देना है वहाँ ना करके ये Column आउट हुआ है, आउट हो गया है, उसकी वजह से क्या करा है Column की सरिया को बैंड किया है, मतलब जुगल किया है। अब यहाँ पे क्या होगा कि हमारा जो सीधा सरिया जा रहा था उसका वर्टिकली लोड नहीं ट्रांसफ़र होगा विद इन इनटू Column. अब इस कंडीशन में क्या करना होता है कि ये कुछ लोग जुगल्स कर देते हैं, जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, बट ये एक सही तरीका नहीं है, ये सिर्फ एक जुगाड़ है। अगर आप इस तरीके से करते हैं तो Column में जो एक सिमिलरली लोड ट्रांसफ़र होना चाहिए वो नहीं होता है। तो ये ध्यान जरूर रखें, अगर आपकी साइड पे कुछ ऐसी गलतियाँ हो रही हैं तो बेसिकली क्या होता है कि अगर हो भी जाती है तो कुछ लोग छुपाते हैं, बताना नहीं चाहते, बट आप इन सब चीज़ों से अवेयर होइए और तब भी जब भी कभी आप अपना घर बनाएं तो इन बातों को ध्यान रखना ही रखना है और इन सब जगहों पर चेक करना है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और वीडियो में जो भी डाउट थे वो क्लियर हुए होंगे। और इनकेस अगर इनमें से कोई से पॉइंट पे भी कोई डाउट रह गया है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई यहाँ पे दे दूंगा। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।